तो भाई लोग जो साउथ अफ्रीका वर्सेस इंग्लैंड का पहला ओडीआई मुकाबला है ना, ये खेला जा चुका है। जैसा कि मैंने बोला था, जो पहला ओडीआई मुकाबला होगा उससे साउथ अफ्रीका अपने नाम पे करेगा। तो मतलब साउथ अफ्रीका ने जीता और जीत के साथ इस सीरीज की शुरुआत करी। तो साउथ अफ्रीका सोचेगा चलो दूसरा ओडीआई भी जीतते हैं और सीरीज को खत्म ही कर देते हैं, यहीं पे सीरीज को अपने नाम पे कर लेते हैं। लेकिन इंग्लैंड बोलेगा यार व्हाइट बॉल के हम इतने ज़बरदस्त क्रिकेटर हैं, हम इतनी अच्छी क्रिकेट खेलते हैं, अगर इतनी जल्दी सीरीज को गंवा देंगे तो मतलब मज़ा नहीं आएगा। और ऐसा थोड़ी ना कि अगर साउथ अफ्रीका पहला ओडीआई मुकाबला जीत गया तो सीरीज वही जीतेगा। हम भी ऐसा करते हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं और बैक टू बैक दोनों ओडीआई मुकाबला अपने नाम पर करते हैं और जो सीरीज है उसे अपने नाम पर कर लेते हैं। लेकिन भाई लोग ना साउथ अफ्रीका के घर में साउथ अफ्रीका को हराना इतना ज़्यादा आसान नहीं है। वैसे अगर हम यहाँ पे साउथ अफ्रीका की बात करें तो वर्ल्ड कप थोड़ी ना है कि यहाँ पे चोकर्स बन जाएंगे। जो साउथ अफ्रीका की टीम है, जो सीरीज होती है ना, अपने घर में बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करती है। कोई भी टीम आती है जल्दी से मैच वैच जीतने ना देती। तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा, क्या साउथ अफ्रीका फिर से मैदान फतेह करेगा या इंग्लैंड करेगा पलटवार, लेगा पिछली हार का बदला? आज की वीडियो में हम ना यही जानेंगे। अगर हम इन दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें इससे पहले ओडीआई में तो 67 मैच खेलेगा, जिसमें से 32 मैच जीता कौन, साउथ अफ्रीका, और 29 मैच जीता इंग्लैंड, एक मैच रहा टाई और पांच मैच रहे नो रिजल्ट। अगर हम यहाँ पे देखें जो साउथ अफ्रीका की टीम है ना, वो मतलब बिल्कुल थोड़ा सा इंग्लैंड से आगे, लेकिन इसे ज़्यादा हम आगे वागे ना कहेंगे। एक हिसाब से हम बात करें तो जो मामला है ना वो बराबरी का है। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट फाइव मुकाबले की कहानी बयां करें तो साउथ अफ्रीका ने दो मैच जीता, दो मैच इंग्लैंड ने जीता और एक मैच रहा नो रिजल्ट। अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी जो मामला है ना वो तो बिल्कुल बराबरी का, मतलब दोनों टीमें जब आपस में लड़ती हैं ओडीआई में ना तो लड़ाई जो रहती है वो बिल्कुल बराबरी की रहती है। तो आज के मैच में क्या होगा भाई साहब, चलो अब हम ना जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है ना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए मेहनत करता हूँ। मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ यार, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। तो करना क्या आपको, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फ़ायदे में, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फ़ायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर टीम साउथ अफ्रीका की। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो साउथ अफ्रीका बोलेगा पागल है भाई साहब, क्यों चेंज करें, जब इसी टीम ने पहला मैच जिताया तो दूसरा भी मैच यही टीम जिता सकती है, तो कोई भी चेंज ना करेंगे। अगर हम यहाँ पे इनकी ओपनिंग जोड़ी की बात करें, क्विंटन डिकॉक और टेम्बा बमुआ कप्तान ने जबरदस्त शुरुआत दिलाई। हालांकि बहुत लंबी पारी दोनों न खेल पाए, पैंतीस छत्तीस रन बनाए दोनों, लेकिन जो शुरुआत थी ना साउथ अफ्रीका को काफी ज्यादा बढ़िया मिल गई। उसके बाद आता है अपना राशि फंडा डोसन। राशि फंडा डोसन का शतक, जबरदस्त परफॉर्मेंस। उसके बाद लास्ट में जो डेविड मिलर का फिनिश होता है, काफी गजब का फिनिश करते हैं, जिससे होता है क्या, जो साउथ अफ्रीका होता है ना एक मजबूत टारगेट तक पहुंचता है। उसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो जो साउथ अफ्रीका की गेंदबाजी थी वो शुरुआत अच्छी ना कर पाए, लेकिन आधे मतलब 25 ओवर तक तो बढ़िया गेंदबाजी ना करी, लेकिन उसके बाद जो 25 ओवर बढ़िया गेंदबाजी करी, चाहे हम यहाँ पे कगिसो रबाडा की बात कर ले खास करके सिसांडा मंगाला ने जिस तरह से जबरदस्त गेंदबाजी करी और आनिस नोकिया तो छा ही गए थे, तभी शमसी को भी एक आता विकेट मिला। तो मतलब पहले शुरुआत अच्छी ना हुई गेंदबाजी की, लेकिन जो खत्म है ना बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से करते हैं, जिसकी वजह से साउथ अफ्रीका जो पहला ओडीआई मुकाबला होता है उसे अपने नाम पर कर जाता है। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे टीम इंग्लैंड की बात करें तो जो इनके कप्तान बोलेंगे चलो हो गया एक आता मैच में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं निकलती, तो इसका मतलब नहीं है कि खिलाड़ी खराब है। तो एक आता मौका और देते हैं, क्योंकि जो हम मैच हारे हैं ना, लड़के हारे, कोई एक तरफा मैच वैच ना हारे। अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो जो बंदा सबसे ज़्यादा खराब फॉर्म में था उसने सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस करी, जैसा रॉय ने शतक लगाया। बाकी के बल्लेबाजों की बात करें तो वो काफ़ी अच्छे लय में थे, अभी तक जहां जा रहे थे रन बना रहे थे, लेकिन आज के इस मैच में रन ना बना पाए। चाहे अगर हम यहाँ पे जोस बटलर की बात करें, एक अच्छी शुरुआत मिली थी लेकिन बड़ी पारी ना खेल पाए। मोइन अली आए गए, सैम करन आए गए, डेविड मलान की बात कर लो, बेन डकेट की बात कर लो, हैरी ब्रूक की बात कर लो, बल्लेबाजी लाइनअप बढ़िया है, लेकिन जैसा रॉय ने बढ़िया बल्लेबाजी करी पहले मैच में, बाकी के जो बल्लेबाजी चल ना पाए। हालांकि जो बल्लेबाजी खराब थोड़ी ना हो जाता है, काता मैच में परफॉर्मेंस नहीं आते। बाकी अगर हम यहाँ पे गेंदबाजी की बात करें तो जो इनकी गेंदबाजी है उन्होंने भी शुरुआत तो बहुत अच्छी नहीं करी, लेकिन मिडिल ओवर में बहुत अच्छी गेंदबाजी करी सभी गेंदबाजों ने। चाहे हम यहाँ पे जोफ्रा आर्चर की बात कर ले, आदिल रशीद, ओली स्टोन और सैम करन ने तो जबरदस्त गेंदबाजी करी, जबरदस्त विकेट निकाले। मोइन अली हाँ एक आता दो ओवर डाले थे, उतना इंपैक्ट ना डाल पाए। मतलब इन्होंने भी जो गेंदबाजी की शुरुआत करी थी अच्छी नहीं करी, लेकिन जो मिडिल ओवर आया मतलब 15 से 40 ओवर तक का, उसमें बढ़िया गेंदबाजी करी, लेकिन जब फिनिश करने की बारी आई तो ये फिनिश भी अच्छा ना कर पाए, क्योंकि फिनिश मतलब अच्छा होता तो शायद थोड़ा सा रन कम बनता, थोड़ा सा कम रन बनता तो ये मैच जीत जाते। तो मतलब ओवरऑल अगर हम यहाँ पे देखें तो इंग्लैंड ने बढ़िया क्रिकेट खेला, साउथ अफ्रीका ने भी बढ़िया क्रिकेट खेला, लेकिन जो मैच है साउथ अफ्रीका जीता। तो पहले ओडीआई में बढ़िया क्रिकेट देखने को मिला, मतलब कभी मैच इधर जाता कभी मैच उधर जाता, इधर उधर करके आखिर साउथ अफ्रीका जीत ही लिया। तो आज के मैच में क्या होगा, चलो अब हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं। और अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के बिहाफ पे कंपैरिजन करें तो साउथ अफ्रीका ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में तीन मैच जीता और तीन मैच हारा, मतलब एक जीत रहा है एक हार रहा है। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 276 276 रनों का, जो कि ठीक ठाक होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 5.48 5.48 गेंदबाजी एवरेज भी ठीक ठाक होता है। इंग्लैंड की बात करें तो अपने लास्ट के सिक्स मैच में बस एक मैच जीता, पांच मैच हार गए। मतलब जो इंग्लैंड की टीम है ना ओडीआई में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है टू सेवेंटी सिक्स दो सौ छिहत्तर रनों का है, जिसे हम बढ़िया कहेंगे। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो 5.59 5.59 गेंदबाजी एवरेज भी ठीक ठाक होता है। तो अगर हम यहाँ पे रिजल्ट की बात करते हैं, जो साउथ अफ्रीका की टीम है वो तो इंग्लैंड से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज की बात करें या गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो मामला है ना वो तो बराबरी का नजर आ रहा। तो भाई लोग चलो अब हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं जो आज का मैच होगा कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। लेकिन उससे पहले प्लीज़ भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर डालो यार, क्योंकि आपका भाई आपके लिए मेहनत करता है और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना ही क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना।
तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो 50-50, 50 South Africa and 50 England. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना टीम इंग्लैंड अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से मुझे लगता है ये जो मैच है ना टीम इंग्लैंड अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा, क्या बोलूँगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी ना वो आपको मैच स्टार्ट होने के 20-25 मिनट पहले मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो ज़रूर ज्वाइन करें मेरा टेलीग्राम। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया है ना वो बहुत ही फायदे में, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो और फ़ायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.